नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। सुर्खियों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप रोजगार से जुड़े समाचार से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप हमारे YouTube channel G O V P V T को सब्सक्राइब करें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलिए बढ़ते हैं सुर्खियों की ओर। शारीरिक शिक्षकों की भर्ती के लिए आज से आवेदन। Dream Project Namami Gange योजना का हाल बिहार में बेहाल। अगले महीने दौड़ेगी पच्चीस नई एसी सी एन जी बसें। जानकारी के अभाव में शोपीस बना automatic ticket vending machine. Lucknow के खिलाफ चार विकेट लेकर चहल ने कायम किया रिकॉर्ड। अब चले बढ़ते हैं बिहार की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शारीरिक शिक्षकों की भर्ती के लिए आज से आवेदन। राज्य सरकार की तरफ से रोजगार का इंतजार कर रहे हजारों अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है। बिहार के स्कूलों में शारीरिक शिक्षक और स्वास्थ्य अनुदेशकों के लिए खुशखबरी है। जो भी अभ्यर्थी इस पोस्ट के लिए इंतजार कर रहे हैं, आपको बता दें कि आपका इंतजार खत्म हो गया है। आज से बिहार के सरकारी स्कूलों में इनकी नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जा रही है। आज यानी ग्यारह अप्रैल से लेकर छब्बीस अप्रैल तक इसके लिए अभ्यर्थियों से आवेदन लिए जाएंगे। उनतीस अप्रैल से पांच मई तक आपत्ति प्राप्त की जाएगी। वहीं चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र अट्ठाईस मई को दिया जाएगा। Dream Project Namami Gange योजना का हाल बिहार में बेहाल। पीएम मोदी से लेकर प्रदेश के सीएम नीतीश का Dream Project Namami Gange योजना का हाल बिहार में बेहाल है। आपको बता दें कि गंगा में सीवरेज का गंदा पानी जाने से रोकने के लिए पटना में कई योजनाओं पर काम हो रहा है, लेकिन इसका काम काफी धीमा चल रहा है। हाल ही में कैग ने अपनी एक रिपोर्ट में राशि बैंक में रहने के बावजूद खर्च नहीं किए जाने का खुलासा किया है, जिस वजह से सीवरेज का निर्माण कार्य पूरा नहीं हो सका और गंगा में आज भी गंदा पानी बह रहा है। गंगा पर काम करने वाले विशेषज्ञ पूरी योजना पर सवाल खड़े कर रहे हैं। वहीं आर्थिक विशेषज्ञ इसे भ्रष्टाचार का बड़ा कारण बता रहे हैं। मौसम विभाग ने चौबीस घंटे में बारिश होने का पूर्वानुमान किया जारी। बिहार का मौसम आम लोगों के समझ से परे है। कहीं तीखी धूप, कहीं बारिश तो कहीं लू जैसी स्थिति बनी हुई है। मौसम विभाग की माने तो प्रदेश की ऐसी स्थिति है कि हर पाँच सौ मीटर पर तापमान में असमानता देखने को मिल रही है। ऐसे में ये मौसम आम लोगों के समझ से तो बिल्कुल परे है। मौसम विभाग की माने तो उत्तरी बिहार में अगले चौबीस घंटे में हल्की बारिश के भी आसार है। मौसम विभाग का मानना है कि पश्चिमी पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, किशनगंज और अररिया में अगले चौबीस घंटे में बारिश के आसार हैं। वहीं चढ़ते पारे की वजह से पटना जिले में इन दिनों चिकन पॉक्स के मरीजों की संख्या भी बढ़ने लगी है। अगले महीने दौड़ेगी पच्चीस नई एसी सी एन जी बसें। अब जल्द ही राजधानी पटना को प्रदूषण से राहत मिलने वाली है, क्योंकि प्रशासन डीजल पेट्रोल की जगह सी एन जी वाहनों पर जोर शोर से बढ़ावा दे रही है और इसके लिए हर संभव प्रयास कर रही है। इसी कड़ी में पटना की सड़कों पर अगले महीने से और पच्चीस नई बसों का परिचालन होने वाला है। फिलहाल अभी शहर में सत्तर सी एन जी बसें सड़कों पर दौड़ रही हैं। शहर में एक सौ पैंतालीस नई सी एन जी बसें दौड़ेंगी। इनमें एक सौ बीस नॉन एसी बसें जबकि पच्चीस एसी बसें होंगी। यही नहीं, बीस दिव्यांग स्पेशल सी एन जी बसें भी आ रही हैं। छठी बार बीते महीने इसका टेन्योर निकाला गया है। यदि ये पूरा हो जाता है तो दो तीन महीने बाद ये बसें भी शहर में आ जाएंगी।
Patliputra विश्वविद्यालय ने गेस्ट फैकल्टी पद के लिए निकाली वैकेंसी। रोजगार की तलाश में बैठे अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर है। Patliputra विश्वविद्यालय में गेस्ट फैकल्टी पद के लिए तीसरी बार वैकेंसी निकाली गई है। हालांकि ये गेस्ट फैकल्टी के लिए वैकेंसी है। Patliputra University के अंतर्गत शिक्षकों के लिए खाली सीटों पर ही गेस्ट फैकल्टी की नियुक्ति पूरी तरह से कॉन्ट्रैक्ट टेम्पररी व्यवस्था के अंतर्गत होगी। इसके लिए अभ्यर्थी सात मई तक आवेदन कर सकते हैं। इस वैकेंसी में राज्य सरकार द्वारा असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए जारी सभी दिशा निर्देश का पालन किया जाएगा। इन्हें प्रति क्लास पंद्रह सौ रुपए और कुल पचास हजार रुपए तक महीने में मिलेगा। मुख्यमंत्री का जनता दरबार एक बार फिर आज से शुरू। ग्यारह अप्रैल यानी कि आज एक बार फिर से मुख्यमंत्री का जनता दरबार शुरू हो चुका है। बिहार विधान परिषद का चुनाव खत्म हो चुका है और अब नीतीश कुमार वापस जनता की शिकायतों का निपटारा करने हर सोमवार जनता के सामने मौजूद होंगे। और आज भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जनता की समस्याओं का ऑन the spot निपटारा करते देखे गए। इस दौरान मुख्यमंत्री ने स्वास्थ्य, शिक्षा, समाज कल्याण, पिछड़ा अति पिछड़ा विभाग, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, सूचना प्रौद्योगिकी, कला संस्कृति, युवा विभाग, श्रम संसाधन और अन्य विभागों की शिकायतों को सुना और उसका निपटारा किया। उपयोगिता प्रमाण पत्र के अभाव में बिहार दो सौ उनतीस दशमलव पांच तीन करोड़ से वंचित। न्यायपालिका की आधारभूत संरचना के विकास योजना अंतर्गत बिहार सरकार द्वारा पटना में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के नजदीक इक्कीस दशमलव तीन चार करोड़ की लागत से अधिवक्ताओं के लिए हॉल की स्वीकृति दी गई थी, लेकिन नगर विकास विभाग द्वारा अनापत्ति प्रमाण पत्र नहीं प्राप्त होने के कारण इसमें प्रगति नहीं हो पाई है। आपको बता दें कि रविवार को सुशील मोदी ने बताया है कि उपरोक्त योजना अंतर्गत बिहार को अभी तक चार सौ बारह दशमलव नौ आठ करोड़ दिया जा चुका है। इस राशि में दो सौ एक दशमलव आठ नौ करोड़ अभी तक खर्च नहीं किया गया। वर्ष दो हजार इक्कीस बाईस के लिए बिहार सरकार ने दो सौ उनतीस दशमलव पांच तीन करोड़ रुपए केंद्र से मांगे हैं, परंतु उपयोगिता प्रमाण पत्र के अभाव में यह राशि बिहार को नहीं दी जा सकी है। जानकारी के अभाव में शोपीस बना ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन। जिस तरह से देश दुनिया डिजिटल बनने की ओर अग्रसर है, उसी तरह बिहार राज्य भी डिजिटलीकरण पर खूब जोर दे रहा है। इसी बीच पूर्व मध्य रेलवे की पहल पर पटना जंक्शन समेत चौबीस रेलवे स्टेशनों पर ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन लगाई गई, ताकि लोग खुद ही इस मशीन के माध्यम से खुद टिकट निकाल सकते हैं। टिकट के लिए आपको टिकट घर के पास लंबी लंबी कतार में नहीं लगना पड़ेगा। हालांकि इस मशीन में इतना सुविधा मिलने के बावजूद भी लोग जानकारी के अभाव में इसका इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं और ये मशीन शोपीस की तरह स्टेशनों पर उपलब्ध है। इसका इस्तेमाल गिने चुने यात्री ही कर पा रहे हैं। बिहार विधान परिषद में दिखेगा बड़ा बदलाव। बिहार विधान परिषद की तस्वीर आज से बदली बदली हुई सी मिलेगी। बिहार विधान परिषद के चौबीस सीटों पर हुए चुनाव और चुने गए एम एल सी ने आज शपथ ग्रहण कर लिया है। इसके बाद राजद की संख्या बल बढ़ गई है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की मौजूदगी में विधान परिषद के कार्यकारी सभापति अवधेश नारायण सिंह ने एनेक्सी सभागार में सभी को शपथ दिलवाया है। इस दौरान उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी भी मौजूद रहे। इसी आधार पर विधान परिषद सचिवालय ने सभी नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ ग्रहण के लिए सूचित कर दिया है।
Tej pratap के इस ट्वीट पर लोगों ने खूब लिए मजे। लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे Tej pratap यादव आए दिन अपने बयान और ट्वीट को लेकर सुर्खियों में रहते हैं। आज भी कुछ ऐसा ही हुआ। बीते दिन रामनवमी के अवसर पर Tej pratap यादव के ट्विटर अकाउंट से एक ट्वीट किया गया। उन्होंने इस ट्वीट में लिखा कि रामनवमी के अवसर पर बहुत जरूरी एंट्री नीतीश चाचा। फिर क्या था, यूजर इसका मतलब निकालने बैठ गए। इसके साथ ही कई यूजर ने Tej pratap के इस ट्वीट पर जमकर मजे भी लिए। इस बीच एक यूजर ने लिखा कि आपके इस पोस्ट के लिए मैं स्वयं ट्रेन की पटरियों के किनारे किनारे चलकर राष्ट्रपति भवन जाऊंगा और आपको भारत रत्न देने के लिए राष्ट्रपति से गुहार लगाऊंगा। बुरे फंसे बाहुबली अनंत सिंह, रिमांड में लेकर पूछताछ करेगी पुलिस। पुलिस के जवानों द्वारा कुछ दिनों पहले बिहार के कई जेलों में छापेमारी की गई। इस कड़ी में पटना बेऊर जेल में भी छापा मारा गया, जिसमें मोकामा के बाहुबली अनंत सिंह बंद थे। ऐसे में उनके बंदीगृह से प्रतिबंधित सामान बरामद हुए, जिसमें मोबाइल फोन शामिल है। इसके बाद बाहुबली मुश्किल में फंस गए हैं। बताया जा रहा है कि इस मोबाइल फोन में उन्होंने किस किस से बात की है, इसको लेकर पुलिस उनसे पूछताछ के लिए रिमांड पर ले सकती है। इसके लिए पुलिस द्वारा कोर्ट में आवेदन देने की बात भी कही गई है। आपको बता दें कि अनंत सिंह को रिमांड में लेने की पुष्टि फुलवारी शरीफ एस डी पी ओ मनीष कुमार ने भी की है। अब प्रॉपर्टी के झगड़ों का कोर्ट से बाहर ही कर पाएंगे निपटारा। अब प्रॉपर्टी के झगड़े कोर्ट के बाहर ही सुलझ जाएंगे। प्रॉपर्टी के विवाद के निपटारे में कोर्ट में लंबा वक्त लगता है। ऐसे में Bihar real estate regulatory authority यानी कि रेरा ने बड़ी पहल की है और इसके लिए रेरा के तहत ही सुलह और विवाद समाधान प्रकोष्ठ यानी कि बी सी डी आर सी का गठन किया जा रहा है। इसके माध्यम से ग्राहकों, बिल्डरों को कोर्ट में केस करने से पहले विवाद निपटाने का मंच दिया जाएगा, जिससे दोनों पक्षों को मुकदमेबाजी में लगने वाली रकम और समय की भी बचत होगी। आपको बता दें कि विवादों के समाधान के लिए पटना में एक पीठ होगी, जिसमें तीन सदस्य होंगे। इसे बिहार रेरा के सीनियर लीगल कंसल्टेंट हेड करेंगे। मशहूर फिल्म अभिनेता शिव सुब्रमण्यम का हुआ निधन। मशहूर फिल्म अभिनेता और award winning screen writer Shiv Subramaniam का बीती रात निधन हो गया। आपको बता दें कि शिव को हाल ही में फिल्म मीनाक्षी सुंदरेश्वरम में देखा गया था। इसके अलावा उन्हें film Rocky Handsome, Two States, Hichki, Kameene, Drohkaal और स्टेनली का डिब्बा जैसे बड़े बैनर की फिल्मों में भी देखा गया था। उन्हें फिल्म परिंदा के लिए डायरेक्शन के लिए जाना जाता है। इस फिल्म के लिए उन्हें बेस्ट स्क्रीन प्ले के अवार्ड से भी नवाजा गया था। शिव सुब्रमण्यम के निधन की खबर मशहूर फिल्म मेकर हंसल मेहता ने ट्वीट करके दी है। लखनऊ के खिलाफ चार विकेट लेकर चहल ने कायम किया रिकॉर्ड। I P L का ये पंद्रहवां सीजन रोमांच के चरम पर है। बीते इन खेले गए I P L के बीसवें मुकाबले में राजस्थान रॉयल्स और नई franchise team Lucknow Super Giants के बीच कांटे का टक्कर देखने को मिला। राजस्थान की तरफ से खेल रहे लेग स्पिनर यजुवेंद्र चहल ने रिकॉर्ड कायम किया है। लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ वानखेड़े स्टेडियम में खेले गए मुकाबले में चार विकेट हासिल कर इतिहास रच दिया। आपको बता दें कि चहल I P L में एक सौ पचास विकेट हासिल करने वाले छठे खिलाड़ी बन गए हैं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है मंतोष कुमार, कविता कुमारी, धीरज कुमार, नीतीश कुमार, वैद्यनाथ ठाकुर, ज्योति कुमारी, विनोद महात्मा, सुनील कुमार सिंह, विकास कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे।
तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपको क्या लगता है रेलवे स्टेशनों पर यात्री ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन से यात्रियों को फायदा होगा या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।